यह मेरा पूजा मंदिर है जो अभी फिलाल टेम्पररी है अब मैं इसे अच्छा से इसका मेक ओवर करके एक न्यू डिजाइन का लूप देखे अच्छे से साफ करूंगे सबसे पहले अब मैं यहां पर एक न्यूस्पेपर बिचा दूँगी अच्छे से और इसके उपर अब मैं एक प्रिंट वाला अच्छा सा कपरा बिचा दूँगी आपके पास जो भी कपरा अवेलेवल हो आप बिचा सकते हैं अब जितनी भी बावान की फोटो है या मूर्ती हैं मैं अच्छे से साफ कर लूँगी और यहां पर अच्छे से सेट कर दूँगी सबको अपने अपनी जगह पे अच्छे से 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 साफ कर दूँगी और यहां पर अच्छे से बावान की प्रेवले पास की खबचे से से अच्छे से सेट कर लिचा सकते हैं यह मेरे चोटे से लड़ू गोपाल है अब मैं इन्हें भी अच्छे से साफ करके इन्हें अपने अस्थान पर बिठा दूंगी अस्थान प奏ंथिल लिए अच्छे साफ करे इन्हें अस्था शोण टापके लिएपनीखे बिड्याँ युछंगी यह मोर पंक है और मैंसे भी अच्छे साफ करूंगी और यह लड़ो गोपाल के पास ही रख दूंगी अब इधर साइड में मैं पूजा की जो भी समान रहते हैं जैसे अगर वत्ती या फिर परसाद चरहने वाला या भर्वान के कप्रे बत्ती जो भी यह मैंने बास्केट में या प्रॉर में करके रखती हूं तो मैं इन्मीब अच्छे से अजेश्ट करके, साफ करके रख दूंगी तो यह मेरे अभी विट्रे-विट्रे से हैं, जो मैंने अभी पहले से पहले साफ करोंगी अब यहां पे मेरे जो भी पितर देवता लोग है मैं इनकी मूर्तियों को भी अच्छे से साफ करके इनके स्थान पे लगा दूंगी यहां पे भी मैंने एक प्रिंट वाला कप्रा बिछा दिया है अब मैं यहां पे जितनी भी पितर देवता की मूर्तियां थी मैं उन्हें फोटो फ्रेम को अच्छे से साफ करके पोच के लगा दूंगी यह अन्हें करते हैं पिपर देता के उपर चड़ी में उनको मैं अच्छे से दो ली हूँ और धो के पोच के अच्छे से फुरसे लगा दूंगी अब यह एक ओर्गिनाइजर बॉक्से जो मैंने लोकल मार्केट से खरीदा था इसे भी मैं अच्छे से साफ कर दूंगी और चितनी भी पुजा की सामद्री है इनमें सब रख दूंगी कर दो दूंगी झाल झाल जितने भी एक्स्ट्रा सलाई या फिर कोई भी अगरबती जितने भी एक्स्ट्रा समाने सब मैं इन बॉक्स में रख के अच्छे से रख दूंगी जैसे मोली, कपूर, बत्ती यह सब सब मैं इन में डाल दूंगी झाल झाल अब यह एक ट्रॉर है जो फ्रीज ड्रॉर है तो मैंने फ्रीज में यूज़ करके नहीं करके यहां पर यूज़ किया है तो इसे भी मैं अच्छे से पोश्च रूँगी और इसमें जो डे मतलब ब्रेगुलर यूज़ होते हैं बारबर उनको मैं इसमें रख दूँगी उपर आगे में ताकि कोई भी खोजे तो उसे असानी से मिल दी यह मैंने चोटे चोटे डबो में जैसे फुलवत्ति को घी में डूबा दिया है या फिर बत्ति को तेल में डूबो के सबको अलग-अलग करके रख दिया ताकि बार-बार मुझे परिशानी नहीं हूँ एकेकर के लेने में एक ही बार में मैं मैं बहुत सारी बत्तियों को डुबो के तेल में और गी में रख देती हूं ताकि मैं असानी से ले सकूं इसमें मैंने चावल रखा है ताकि रोली के लिए यूज किया जा सके कभी भी कोई भी ले रख सके और इसमें मैंने रोली रखी है ठोड़ी से निकाल के ये लड़ू गोपाल का छोटा सा आईना है जब मैं लड़ू गोपाल को नहला के तयार करती हूँ तो उन्हें मैं दिखा देती हूँ और रखा है आगे में ताकि कोई भी अच्छे से खोच के ले ले इस वाले टब्बे में मैंने मिस्री रखी है लड़ू गोपाल को या कोई भी भगवान को भूग लगाने के लिए ये एक और बासकिट का यूज मैं यहां पर कर रही हूँ इसमें मैंने ये लड़ू को पाल के लिए जो मखाने होते हूँ उसे मैं भूग लगाती हूँ तो बसाम तो वह मैंने रख रहा है यहां पर और इस वाले टब्बे में मैंने पंच मेवा रख रहा है ये भी मैं अपने लड़ू को भूग लगाती हूँ इस वाले टब्बे में मैंने थोड़ी सी गिव हूँ रखी है ताकि गिव कहीं पे भी पुजा में लगे तो आसानी से ले सपों को इस वाले डब्बे में मैंने लड़ू को पाल को नहलानी के लिए अव्यंग पॉडर रखा है इससे मैं लड़ू को पाल को नहलाती हूँ झाल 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 कि अथी यह मैंने डायरी हमेशा मैं लड़ू को पाल के पास रखते हैं जोड़ी तखलीफ होती है मैं लड़ू को पाल के पास लिए रख जाती हैं इस बास्केट में मैं लड़ू को पाल के जितने भी ड्रेस हैं चाहिए वह उलेन हो चाहिए गड़मी क्यों सारे इसी में मैं लड़ू को पाल के ब्रेस को अच्छे से रखती हैं इस शाम कुम को अब मैं अच्छे से पोच के इस प्लेट में अच्छे से रख दूंगे इस शाम को अच्छे से रखती हैं इस अल्मारी में मेरे नीचे भी ड्रॉड बना हुआ है इसमें मैं जो ज्यादा यूज के समान नहीं है बहुत रेर यूज होते हैं उसे मैं रखती हूं अब इसे भी मैं एक अच्छे से पेपर से नीचे पेपर बिच्छा दूंगी और सारे चीजों को अच्छे से पोच के अच्छे से रख दूंगे अच्छे सब्सक्राइब है जितनी भी पर्वत्वार की बुक्स हैं आरती की सब मैं इसके अंदर रखती हूं जो रेर यूज होते हैं कर दूंगे खाया रखती है इस स्टिल के टबे में मैं जोद के लिए घी रखती हूं पुजा में जोज होती है इसे वी मैंने अच्छे से साफ कर दिया है वागी सीवी में इसे अच्छे से पोस दूंगी कपरे से ताकि जो भी धूल मिठी हो वो हट अब ये मेरा पुजा मंदिर फाइनली अच्छे से रेडी हो गया है अब ये फाइनल लुक देख सकते हैं अब यहां का हला है झाल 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 झाल